Hello everyone, welcome back to this fresh video. और ये वीडियो जो है थोड़ा सा नया सेटअप के साथ बन रहा है, यहाँ पे कुछ चेंजेस और अरेंजमेंट है। सेटअप टूर वीडियो इसी हफ्ते वीकेंड में मिल जाएगा आपको, सेटअप सॉरी स्टूडियो टूर 2023। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं what is the difference between diploma and engineering degree और कौन सा करना चाहिए आपको जनरली जो कि आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा, advantages, disadvantages, pros and cons, cost factor, job market में आपका क्या डिमांड एंड सप्लाई है, सभी पॉइंट को हम एंड टू एंड कवर कर रहे होंगे। तो वीडियो को ज़रूर से एंड तक देखना, ठीक है, तो आपको समझ आ जाएगा, बीच में कोई भी कंफ्यूजन नहीं रहेगा। तो सबसे पहले शुरू करते हैं यार डिप्लोमा से। डिप्लोमा जनरली आप कब कर सकते हैं? आप टेंथ कंप्लीट करने के बाद डिप्लोमा कर सकते हैं। और जनरली स्टूडेंट्स डिप्लोमा क्यों करते हैं? दो रीजन है इसके। पहला रीजन की शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए होता है, लेसर देन engineering, और जल्दी आप कर सकते हो, टेंथ के बाद कर सकते हो। बट engineering आप टेंथ के बाद नहीं कर सकते, आपको ट्वेल्थ करना पड़ेगा, उसके बाद जाके आप engineering कर पाओगे, या फिर डिप्लोमा कंप्लीट करने के बाद engineering के सेकेंड ईयर में एडमिशन लोगे। समझ आ रहा है? बताऊंगा कैसे लोगे, बट अभी मैं बताया पहला रीजन जिस वजह से स्टूडेंट Diploma Choose करते हैं, दैट इज शॉर्टर ड्यूरेशन, तीन साल का होता है और जल्दी कर सकते हैं, टेंथ खत्म करके ही तुरंत कर सकते हैं। सेकेंड रीजन जो है दैट इज आपका अगर स्कोर कम आता है, रिजल्ट में मार्क कम आता है, तो स्टूडेंट्स जनरली डिप्लोमा प्रेफर करते हैं ताकि जल्दी कंप्लीट करके कुछ एक जॉब मिल जाए। हमें उतना एक्सपेक्टेशन नहीं रहता कि हम आगे जाके करियर में कुछ कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, तो सोचते हैं जल्दी से डिप्लोमा कंप्लीट करते हैं, मार्क्स कम है, स्कोर कम है, तो जल्दी हम एडमिशन ले जाएंगे कहीं पे। That is the second reason. और जॉब के बारे में कॉमन बात करेंगे दोनों की। अब थोड़ा सा बात करते हैं engineering के बारे में। engineering कब कर सकते हैं और क्यों करते हैं? engineering आप ट्वेल्थ कंप्लीट करने के बाद कर सकते हैं, तो टेंथ के बाद आपको इलेवन ट्वेल्थ करना ही पड़ेगा। उसमें सब्जेक्ट्स का भी रूल्स रहता है कि आपको पीसी एम होना पड़ेगा, physics, chemistry and mathematics. Biology हो ना हो चलेगा, मेरा तो बायोलॉजी नहीं था और मैंने engineering करा हुआ है तो मैं अच्छे से बता सकता हूँ डिफरेंस। डिप्लोमा स्टूडेंट्स को भी देखा हुआ है क्या उनके एडवांटेजेस डिसएडवांटेजेस रहते हैं, वो भी मैं बात करूंगा। So I was talking about कि आप डिप्लोमा कब कर सकते हैं, engineering कब कर सकते हैं। और engineering का ड्यूरेशन होता है चार साल। चार साल के बाद ही आप जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं या और हायर स्टडीज़ के लिए जा सकते हैं। अब बात करते हैं engineering क्यों करते हैं। engineering इसलिए करते हैं क्योंकि as compare to diploma salary ज़्यादा होता है जॉब फील्ड में और जॉब्स ज़्यादा मिल जाते हैं। भले आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा, यानी कि दो साल आप इलेवन ट्वेल्थ करोगे, फिर चार साल engineering करोगे, छः साल के बाद जाके आपको जॉब फील्ड मिलेगा। बट डिप्लोमा में तुरंत मिल जाता है, टेंथ कंप्लीट करके तीन साल आप डिप्लोमा करो जॉब मिल जाएगा, बट सैलरी कम होती है। तो अब दोनों की जॉब की बात करते हैं। तो जॉब में, जॉब मार्केट में आपको डिप्लोमा से काफ़ी बार अच्छा जॉब्स भी मिलता है, बट उसके लिए स्पेसिफिक अपॉर्चुनिटी आपको ढूंढना पड़ेगा। काफ़ी बार रेफरेंस और रेफरल काम आता है। कोई कंपनी है जहाँ पे आपके कोई जान पहचान है, ऑलरेडी वहाँ पे काम कर रहे हैं, तो वो आपको रेफरेंस दे सकते हैं, रेफरल दे सकते हैं, जिस वजह से आप जाके काम कर सकते हो उस कंपनी में। तो सैलरी इनिशियली थोड़ा सा कम होता है, बट विथ टाइम जैसे आप एक्सपीरियंस्ड होते जाते हो सैलरी बढ़ जाता है। That is another reason. अब बात करते हैं कि पर्सनल प्रेफरेंस क्या होना चाहिए और प्रॉस एंड कॉन्स क्या होते हैं। प्रॉस एंड कॉन्स मतलब एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस। डिप्लोमा का एक ही एडवांटेज मुझे लगता है कि जल्दी आप जॉब करना शुरू कर लोगे as compare to others. Marks कम है तभी उन लोगों के लिए थोड़ा सा एडवांटेज है, बट अगर आपके डिसेंट मार्क्स हैं, अबव सिक्सटी परसेंट है, हाँ बिलो सिक्सटी परसेंट वालों को बीटेक में जॉब के टाइम पे थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है, बट आजकल टैलेंट स्किल रहेगा या फिर कुछ थोड़ा सा होता है तो फिर पार हो जाते हैं engineering में भी, बट फिर भी जॉब्स में सिक्सटी परसेंट मिनिमम देखा जाता है। तो नहीं भी है तो आप डिप्लोमा कर सकते हो, engineering कर सकते हो, कोई ऐसे पार्शियलिटी नहीं है। कुछ कंपनीज ऐसे अलाउ करती हैं, कोई उनका मिनिमम स्पेसिफिक क्राइटेरिया नहीं रहता है। अब मैं बात करूंगा कि आ, कौन सा करना चाहिए मेरे प्रेफरेंस से, ठीक है। कोई आपको मैं सजेशन नहीं दे रहा हूं, अगर मेरे पास ऑप्शन होता तो मैं क्या करता, एक्चुअल में मैंने क्या किया, और जो लोग करते हैं engineering करते हैं, डिप्लोमा करते हैं, उन लोगों को क्या मुसीबतें फेस करनी पड़ती है, प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ती है और क्या एडवांटेजेस मिलता है। डिप्लोमा यार दैट इज बेसिकली बहुत प्रॉब्लमेटिक क्रिएट होता है जब आप engineering करते हो। काफ़ी लोग डिप्लोमा तीन साल का कंप्लीट करते हैं और engineering भी करते हैं उसके बाद। वो कैसे कर सकते हैं, आप तीन साल का डिप्लोमा कर लो, उसके बाद engineering के सेकेंड ईयर में आप एडमिशन ले सकते हो, जिसको बोलते हैं लैटरल एंट्री, एल ई, ठीक है, लैटरल एंट्री। तो लैटरल एंट्री के जरिए से आप बिल्कुल जा सकते हो, engineering कर सकते हो। बट दिक्कत क्या होता है, जो लोग डिप्लोमा करते हैं उन लोगों का मैथ्स बहुत ज़्यादा ही कमज़ोर होता है। वेरी फ्यू स्टूडेंट्स होते हैं जिनका मैथ्स अच्छा होता है और वो डिप्लोमा करते हैं, फिर जाके engineering में सस्टेन कर पाते हैं। बट इन जनरल मैं बताऊं, मेरे दोस्तों के एक्सपीरियंस से बताऊं, जिन्होंने डिप्लोमा करके engineering किया, वो लोग सबका यही कहना है, प्लीज़ डिप्लोमा मत करो, टेंथ के बाद इलेवन ट्वेल्थ कर लो। इलेवन ट्वेल्थ का जो मैथमेटिक्स रहता है, maths portion is somewhat used in engineering. जब आप engineering करते हो वहाँ पे मैथ्स रहता है, और आपको इन जनरल भी पता होगा कि अगर आप सॉफ्टवेयर इंजीनियर बनना चाहते हो, यानी कि आप कंप्यूटर साइंस में एडमिशन लोगे, तो कंप्यूटर साइंस engineering में जो मैथ्स यूज होते हैं वो कोडिंग में मैथ्स ज़रूरत पड़ता है और मैथ्स स्ट्रांग होता है इलेवन ट्वेल्थ जिसने करा है as compare to diploma. Diploma वालों को मैथ्स नहीं आता उतने अच्छे से, सबकी बात नहीं कर रहा हूँ, मेजोरिटी ऑफ द स्टूडेंट्स की बात कर रहा हूँ। 80 टू 90% स्टूडेंट्स का मैथ्स कमज़ोर होता है जो डिप्लोमा करते हैं, क्योंकि उनको पढ़ाया नहीं जाता और इलेवन ट्वेल्थ का मैथ्स उनको पता ही नहीं होता। प्रोबेबिलिटी क्या होता है, इंटीग्रेशन डिफरेंशिएशन क्या होता है, ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस क्या होता है, ऑप्टिमाइजेशन क्या होता है, लीनियर प्रोग्रामिंग क्या होता है, इनइक्वालिटीज क्या होते हैं, so many things are there जो कि उनको नहीं पता होता, जिस वजह से उनको engineering में प्रॉब्लम होती है, कोडिंग में प्रॉब्लम होती है। सो आई होप आपको ये डिफरेंस समझ आया होगा कि कौन सा चूज करना चाहिए। तो डिप्लोमा प्लीज, अगर आपके पास ऑप्शन है ना तो engineering Choose करो, डिप्लोमा चूज मत करो। क्विक जॉब चाहिए, तुरंत जॉब मार्केट में एंटर करना है, सैलरी चाहिए तो करो, बट लॉन्ग टर्म में सस्टेन करना है। हाँ, डिप्लोमा करके आप जॉब करके side by side skills improve करो और अच्छे कंपनीज में जॉब स्विच करो, तब जाके डिप्लोमा करके फ़ायदा है। काफ़ी लोग डिप्लोमा करके भी अब्रॉड में सेटल्ड हैं, अच्छा खासा पैसा अर्न कर लेते हैं। But when it comes to India, वहाँ पे स्ट्रेट कंपैरिजन करें, मेजोरिटी की मैं बात करता हूँ हमेशा यार, जो लोग एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी हैं वो तो कुछ भी करें, अगर स्कूल का डिग्री भी ना भी करें तो वो लाइफ में कुछ ना कुछ अर्निंग कर लेते हैं, अच्छा कर लेते हैं। But I am talking about those जो कि कॉमन है, हम और आप जैसे हैं, नॉर्मल स्कूल जाते हैं, टेंथ कंप्लीट कर लिए, फिर अभी सोच रहे हैं डिप्लोमा करें या engineering करें, तो आप इलेवन ट्वेल्थ करो, इलेवन ट्वेल्थ करने के बाद engineering करो। अब एक फैक्टर आता है अबाउट द फीस, पैसा कितना खर्चा होता है दोनों डिग्रीज के लिए। तो डिप्लोमा को डिग्री ऐसे नहीं माना जाता, वो डिप्लोमा डिप्लोमा ही होता है, अपने आप में वो डिप्लोमा होता है, diploma degree. बट ग्रेजुएशन जो बोलते हैं अंडर ग्रेजुएट, वो engineering को बोलते हैं। Engineering degree is an under graduate program, but diploma is not under graduate program. Diploma generally short term होता है, कोई भी स्पेसिफिक स्केल में आप काम कर लिए, कोई भी डोमेन में ऐसे पढ़ाई कर लिए, दैट इज कॉल्ड डिप्लोमा। वो आप कभी भी कर सकते हो, कहीं पे भी कर सकते हो। और फीस जनरली डिप्लोमा का बहुत कम होता है, लिटरली बहुत सस्ता होता है diploma as compare to engineering. कितना सस्ता होता है? काफ़ी कॉलेजेस मैंने देखा है तीन साल जो डिप्लोमा करते हो एक लाख रुपए में हो जाता है मैक्सिमम। चलो और बढ़ा लो, एक लाख तो मैंने ज़्यादा ही बोल दिया, फिर भी बढ़ा के और कम में ही हो जाता है। फीस यार उनके मतलब दस बारह हज़ार होता है, और बाकी चीज़ें भी ऐड कर लो, एक्स्ट्रा चीज़ें, प्रैक्टिकल एग्ज़ाम फीस या जो भी है ना, वो सारा ऐड करके तो आपको एक लाख रुपए मैंने बता दिया। और अगर बढ़ा भी लो ना, अब मान लो कि एक साल का एक लाख रुपए, ये भी काफ़ी ज़्यादा ही है, बट तीन साल का आप तीन लाख रुपए में ख़त्म कर सकते हो। ओके, अगर साल का दो लाख भी मान लो तो थोड़ा सा ज़्यादा आपको लगेगा, छः लाख रुपए लग जाएंगे। बट engineering की बात करें, engineering is costly nowadays, बहुत ज़्यादा कॉस्टली हो गया है। चाहे वो आप गवर्नमेंट कॉलेज से करो, प्राइवेट कॉलेज से करो, लगभग फीस बराबर हो चुका है। कुछ गवर्नमेंट कॉलेजेस होते हैं जहाँ पे फीस वेरी मिनिमल, अपॉर्चुनिटीज़ काफ़ी ज़्यादा मिलते हैं, बट उसके लिए फिर एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी टैलेंटेड होना पड़ेगा। एंड uh, उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, you need to score good marks, JEE main में पढ़ाई करना पड़ेगा, अपीयर करना पड़ेगा, स्कोर लाना पड़ेगा, रैंक लाना पड़ेगा, जेईई एडवांस देना पड़ेगा, एन आई टी, आई आई टीज या गवर्नमेंट कॉलेजेस, उसके बाद प्राइवेट कॉलेजेस आते हैं। तो मैं generally most of the students की बात करता हूँ, आपको पता है कि आई आई टीज़ में सीट्स जो हैं लिमिटेड दस हज़ार सीट्स हैं, तो दस हज़ार सीट्स में कंपटीशन सोचो कितना ज़्यादा होगा। इस, उस हिसाब से अगर मैं बोलूँ, जो प्राइवेट कॉलेजेस में जाएंगे उनका फीस दो से ढाई लाख रुपए एक साल का होगा, और अगर चार साल में आप जोड़ दो तो आठ से दस लाख रुपए, तीन लाख अगर एक साल का भी मान लो तो बारह लाख रुपए। कुछ ऐसे प्रोग्राम्स में होते हैं जहाँ पे पाँच पाँच लाख, आठ आठ लाख एक साल के फीस होते हैं। फॉर एग्जाम्पल साउथ इंडिया में कॉलेज है, मैं अभी कॉलेज रिव्यू नहीं बना रहा हूँ तो इसीलिए I am not taking any college name, but मैं बता रहा हूँ एक कॉलेज है जहाँ पे साउथ इंडिया तो मैंने बता दिया, नॉर्थ इंडिया में भी वो सेम कॉलेज का ब्रांच है, एरोनॉटिक्स engineering या एरोनॉटिकल engineering ऐसा कुछ है। आठ लाख रुपए है ना, पाँच लाख रुपए, आठ लाख रुपए एक साल का, तो eight into four, thirty two lakh rupees for engineering of four years. अगर आप कंप्यूटर साइंस करते हो नॉर्मल तो तीन चार लाख रुपए, तो चार लाख रुपए एवरेज मान लो, तो four into four, sixteen lakh rupees. और अगर आप स्पेशलाइजेशन करते हो साइबर सिक्योरिटी में, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में, मशीन लर्निंग में, डेटा साइंस में, तो आपको एक लाख और ज़्यादा लगेगा। तो पाँच लाख रुपए एक साल का, चार साल में बीस लाख रुपए। तो सोचो यार बीस से तीस लाख रुपए आपको खर्च हो जाएंगे। और जो मैं एवरेज प्राइवेट कॉलेज की बात कर रहा हूँ जहाँ पे दो से ढाई लाख रुपए फीस होती है, आ, तो दस लाख रुपए तो ऐसे ही बन गए, दस से बारह लाख रुपए। ऊपर से आपको Laptop भी खरीदना होगा पर्सनल यूज़ के लिए, वो भी अच्छा खासा Laptop करोगे ताकि चार साल और उसके आगे भी चल जाए। मोबाइल फ़ोन भी काफ़ी लोगों के पास नहीं होता तो मोबाइल फ़ोन खरीदोगे, हर महीने डेटा रिचार्ज करवाओगे, Laptop में कुछ प्रॉब्लम होगा उसका मेंटेनेंस करवाओगे, हॉस्टल का फीस अलग से है, खाने पीने का अल, अलग से है, आप कहीं घूमने जाते हो शॉपिंग करते हो उसका अलग से है। तो कंपैरेटिवली Engineering is very costly, है ना, costlier as compare to diploma. Diploma तो कहीं पे भी आपको कॉलेज मिल जाएगा, आपके घर के आसपास भी काफ़ी सारे डिप्लोमा कॉलेजेस मिल जाएंगे जहाँ पे आप डिप्लोमा कंप्लीट कर सकते हो। पढ़ाई उतना नहीं होता है डिप्लोमा में, कुछ कॉलेजेस में, मेजोरिटी की बात कर रहा हूँ ना, हमेशा आप अपने पे ऐसा मत ले लो कि यार हमारे कॉलेज में तो पढ़ाई होता है, ये फलाना कॉलेज में बहुत अच्छा पढ़ाई होता है, वहाँ पे फैकल्टी बहुत अच्छा है। यार मैं मेजोरिटी स्टूडेंट्स की बात कर रहा हूँ जो जाके रियलिटी में ज़िंदगी जिएंगे, जो सच में डिप्लोमा करेंगे। और engineering की भी बात कर लूँ ना, कितना भी अच्छा कॉलेज हो, जो टीचर आते हैं वो पीपीटी ही चलाते हैं, पीपीटी ऐसे चेंज कर करके प्रोजेक्टर में दिखा देंगे और चले जाएंगे। एक्सेप्शनल होते हैं, कुछ अच्छे टीचर्स होते हैं जो जेन्युइनली एफर्ट के साथ पढ़ाते हैं, सेल्फलेसली अपना एफर्ट्स डालते हैं, स्टूडेंट का इम्प्रूवमेंट चाहते हैं। But majority of the case में यही होता है, पीपीटी चला के चले गए, है ना। तो माइंड में ये पर्सपेक्टिव मत बना लो कि मेरे कॉलेज में भी ऐसा होगा। हमेशा हर कॉलेज में एक्सेप्शनल होते हैं, कुछ टीचर्स होते हैं जो जेन्युइनली बहुत अच्छा पढ़ाएंगे। मेरे केस में भी वही एक्सपीरियंस हुआ। तो आखिरी के दो मिनट में मैं बात करना चाहूँगा अबाउट माई जर्नी। मैं अपना एक्सपीरियंस ही बताता हूँ हमेशा से आपको। तो मेरा एक्सपीरियंस ये बताना चाहूँगा कि मैंने टेंथ कंप्लीट करा सीबीएसई बोर्ड से। टेंथ कंप्लीट करने के बाद ट्वेल्थ कंप्लीट करा, इलेवन ट्वेल्थ मैंने दो साल किया। सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन की बात करें तो फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स था मेन सब्जेक्ट्स। उसके बाद कंप्यूटर साइंस, सीएस, उस टाइम पे सी प्लस प्लस पढ़ाया जाता था, आज के टाइम में पाइथन पढ़ाया जाता है। फिफ्थ सब्जेक्ट था इंग्लिश लैंग्वेज सब्जेक्ट। तो ये पांच सब्जेक्ट मैंने पढ़ा है इलेवन ट्वेल्थ में दो साल। ये कंप्लीट होने के बाद व्हेन आई एंटर्ड engineering, तो इसके बाद मैंने जेई एग्जाम दिया। जेई मेन एग्जाम के बाद I entered into a private college. Fees था दो लाख रुपए, दो से ढाई लाख रुपए आप मान लो, तो ढाई लाख रुपए के हिसाब से चार साल का दस लाख रुपए खर्च हो गए। बीच में एक्सपेंसेस, लैपटॉप एंड ऑल मैं अर्न करता था, तो कुछ मैंने एक्सपेंसेस खुद से दे लिए, कॉलेज फीस नहीं दे पाया बट ये सारे एक्सपेंसेस खुद से दे दिए। और बाकी बात करें उसके बाद की, तो उसके बाद प्लेसमेंट होता है, जॉब ऑफर्स आते हैं, तो दैट इज़ द जर्नी। हाँ, मैं जॉब कर रहा हूँ फिलहाल, company I don't want to reveal right now. आगे कुछ हो, जब चेंज हो, स्विच हो या कुछ हो तो फिर मैं अपडेट बता दूंगा। करंट जॉब के बारे में ऐसे बताना प्रेफर नहीं करता मैं, और करना भी नहीं चाहिए ऐसा रिवील, तो समझ सकते हो यार पॉलिसीज। बट ठीक है, मैं यूट्यूब कर रहा हूँ तो आपको इतना समझ आ गया कि what is the timeline, कैसे होता है और मेरा जर्नी कैसा रहा। डिप्लोमा बिल्कुल यार मैं प्रेफर नहीं करूँगा, भले सस्ता हो, जल्दी जॉब मिल जाए, बट प्रैक्टिकलिटी उतना नहीं मिलेगा, है ना, थियोरेटिकल बेसिस रहेगा। कुछ चीज़ें प्रैक्टिकल होती हैं, स्किल्स आप सीखते हो, सच में प्रैक्टिकल करते हो, but most of the case में Not worth it. Okay, job उतना जल्दी मिलता है बट उतना अच्छा प्रमोशन एंड उतना अच्छा पैसा नहीं मिलता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर लीजिए। जो भी फीडबैक है और आप क्या प्रेफर कर रहे हैं, करना चाहते हैं, वो मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिए। नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक में चाहते हैं वो भी मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिए। चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा और हमेशा लर्न करिए, एक्सप्लोर करिए और मुस्कुराते रहिए। Thank you so much.